वर्षों की तपस्या का फल अब जब ram mandir के रूप में मिलने लगा है, ऐसे में साधु संत समाज इसके बारे में क्या सोचते हैं? विभिन्न अखाड़ों के महामंडलेश्वर इस वक्त हमारे साथ हैं, क्योंकि इनमें से कई ऐसे लोग हैं, कई ऐसे साधु संत हैं, खासतौर पर कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने ram mandir के को बनाने के लिए, उसके लिए कई वर्षों की तपस्या की है, कई वर्षों का इंतजार किया है, कई उन्हें संघर्ष किया है। ऐसे में उनके संघर्ष की कहानी, उनकी तपस्या की कहानी और इस वक्त जिस तरीके से ram mandir की तस्वीरें निकलकर सामने आ रही है, जो भव्य स्वरूप ram mandir को मिल रहा है, अयोध्या की जिस तरीके से कायाकल्प हो रही है, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त विभिन्न अखाड़ों के महामंडलेश्वर हैं। तो चलिए चलते हैं और ram mandir ayodhya को लेकर, राम को लेकर उनसे चर्चा शुरू करते हैं। हमारे साथ तमाम विभिन्न अखाड़ों के महामंडलेश्वर जी हैं। सबसे पहले महामंडलेश्वर स्वामी जगत प्रकाश त्यागी जिस वक्त हमारे साथ हैं। स्वामी जी, सबसे पहले तो जिस वक्त जिस तरीके का स्वरूप आप देख रहे हैं इस वक्त ram mandir का, आपने तस्वीरें देखी होंगी, फोटोज देखी होंगी, कैसा लग रहा है वो ram mandir का स्वरूप, कैसा महसूस कर रहे हैं आप?
बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं और संघर्ष तो पहले सबने किया है, सभी संतों ने, जो अब उसका परिणाम निकला है वो बहुत अच्छा निकला है, हमें बहुत अच्छा लग रहा है और सब लोग उसमें शामिल होंगे, जाएंगे, यही इतना कहना चाहते हैं।
कोई ऐसी कहानी, कोई ऐसा संघर्ष की कुछ ऐसी याद, कोई चीज जो आपको लगता हो कि ram mandir से जुड़ी हुई, जो आप हमारे साथ दर्शकों के साथ शेयर करना चाहें?
वो तो सब लोग ऐसे लगे हुए थे कि किसी को भोजन का, किसी को सोने का, बैठने का मन ही नहीं करता था। ऐसे में जब गिराया गया तब भी सब थे और कैसे कैसे बच के कहाँ पकड़ धकड़ होती थी, उससे सबसे बचने का रास्ता निकालते थे और इस काम में लगे रहते थे।
महाराज जी, आप अब मथुरा में हैं, लेकिन अयोध्या जब आप क्या बीच में कुछ सालों में गए, जब से वो ढांचा ढाया गया, जब से रथ यात्रा शुरू हुई, क्या इन सालों में क्या आपका अयोध्या जाना हुआ और तब की अयोध्या और अब की अयोध्या में कितना अंतर देखते हैं आप?
बहुत बड़ा अंतर है। मार्च में गए थे और मंदिर बन रहा है, पहला खंड तैयार हो गया था, उसमें हम प्रसाद लिए और दर्शन किए, बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत विशाल मंदिर बन रहा है, विश्व का नंबर एक का मंदिर बनेगा श्री ram mandir ayodhya.
आचार्य महामंडलेश्वर स्वामी बालकानंद गिरी जी महाराज भी हमारे साथ। बालकानंद जी, आ, सबसे पहले तो कैसा लग रहा है इस वक्त ये स्वरूप ram mandir का, कैसी वो मन के अंदर इस वक्त भावना है कि राम अपने घर में अब विराजमान हो?
ये संपूर्ण सृष्टि के लिए और समस्त भारत के सनातन प्रेमियों के लिए एक बहुत ही भव्य और दिव्य मंदिर का जो आयोजन हो रहा है, तो एक आनंद की अनुभूति हो रही है कि अब राम राज्य आ गया है। तो जैसी कल्पना संतों ने की और जिसके लिए संतों ने संघर्ष किया, जिसके लिए संतों ने अपनी कुर्बानियां भी दी, अपने आप में समर्पित होकर के पूरे तन मन धन से लगे, और वो आज शुभ घड़ी आई है। और उस शुभ घड़ी में हमारी समस्त जनता, समस्त सनातन धर्म के प्रेमी और समस्त साधु समाज के अंतःकरण में ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अब भगवान स्वयं जागृत हो गए हैं। प्रत्येक की चेतना से भगवान राम जागृत हो गए हैं। ऐसा वातावरण बन गया है कि हर एक व्यक्ति समझ रहा है कि मेरे अंतःकरण की जो प्रेरणा है और जो अंतःकरण में ईश्वर का अंश कार्य कर रहा है, वो चेतना जागृत होकर के राम में हो गई है। ऐसा सबको महसूस हो रहा है।
राममयी इस और अयोध्या कल भी हुई थी जब प्रधानमंत्री मोदी वहां पर गए, उन्होंने एयरपोर्ट दिया, रेलवे स्टेशन दिया अयोध्या को, उसका, उसका उद्घाटन किया। वो अयोध्या और अब की अयोध्या में कितना अंतर आप पाते हैं? एक वक्त था कि अयोध्या में आपको रहने की शायद जगह ना मिल पाती हो, आप सही तरीके से स्टेशन के जरिए ट्रेन पे, ट्रेन के जरिए पहुंच ना पाते हो, लेकिन अब फ्लाइट वहां तक जा रही है।
देखिए, इसमें माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत साधुवाद और बहुत धन्यवाद। उनका प्रयास इस तरीके का रहा है कि आधुनिक युग के अनुसार भगवान श्री राम की नगरी को डिजाइन किया गया है। जो आज की युवा पीढ़ी है, जो वहां जा सके, सबको सुविधाएं मिल सकें, उसके अनुसार माननीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से और माननीय मुख्यमंत्री योगी जी ने उसमें पूरा प्रयास करके उसको ऐसे भव्यता का रूप दिया गया है। अयोध्या तो प्राचीन परंपरा से एक ऐसी नगरी रही है। अयोध्या का मतलब है अ अयोध्या, अयोध्या, बिना युद्ध युद्ध करके भी कोई जिसको ना जीत पाए, वो ऐसी नगरी है। तो वो तो बहुत दिव्य, बहुत आध्यात्मिक नगरी है, परंतु उसका जो अब सौंदर्य सौंदर्यीकरण जो किया गया है, इसमें पूरा श्रेय माननीय प्रधानमंत्री जी को जाता है। और वो माननीय प्रधानमंत्री जी भी, मुझे लगता है कि जैसे एक व्यक्ति किसी कार्य के लिए अवतरण लेता है, परमात्मा जब आते हैं धर्म को बचाने के लिए, अधर्म पर विजय प्राप्त करने के लिए, तो ऐसा ही व्यक्तित्व है माननीय प्रधानमंत्री जी का, जो धर्म की रक्षा के लिए आए हुए हैं। और जैसे काशी विश्वनाथ का डेवलप किया, महाकाल लोक का डेवलप किया, इसी प्रकार ram mandir का डेवलप करके पूरे विश्व को संदेश दिया है कि अब भारतवर्ष राम में हो गया है और भारतवर्ष में राम राज्य की प्रारंभ हो गया है।
महामंडलेश्वर ज्योतिर्मय नंदगिरी जी महाराज भी हमारे साथ हैं। महामंडलेश्वर जी, जिस तरीके से हमने देखा कि आ, कई ऐसे लोग हैं अभी भी जो सनातन पर, हिंदू धर्म पर सवाल उठाते हैं, क्योंकि अभी भी लोग कहते हैं, कई नेताओं के, कई लोगों के हम बयान सुनते हैं जो ये कहते हैं कि सनातन को, सनातन कुछ है ही नहीं, सनातन एक बीमारी है, एक उसे खत्म हो जाना चाहिए, हिंदू धर्म को कोई नहीं मानता, हिंदू धर्म को खत्म हो जाना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ने मा, माना है। तो ये सारे जब बयान आते हैं और ram mandir के जब बन रहा है उस ड्यूरिंग जब ये बयान आते हैं, तो कैसा मन पे बीतती है कि जिस धर्म से कहा जाता है कि सब धर्मों की उत्पत्ति हुई, उसी धर्म पर सवाल जब उठाए जाते हैं।
असल में जो बात, जो लोग इस बात को करते हैं उन्हें स्वयं को पता नहीं है। मैं काले शिक्षा पद्धति से पढ़ लिख कर बड़े तो हो गए हैं, राजनीतिक पदों में भी आ गए हैं, पर उनमें जिस अक्ल का विकास होना चाहिए, जिसे गीता में भगवान ने कहा सा विद्या सभी मुक्त है, जिस ये विद्या असल में कौन है जिससे मुक्ति मिले, शांति मिले। सनातन को मिटाने की कल्पना, सनातन तो पहले ही शाश्वत है, सत्य है। सत्य को कितना मिटाओगे? सत्य को मिटाने वाले घड़े को तो मिटा सकते हो, मिट्टी को कैसे मिटाओगे? अंगूठे को तो मिटा सकते हो, सोने को कैसे मिटाओगे? जो पहले से है, सनातन माने जो पहले से है, जो आदि और अनंत है, उसे मिटाने की कल्पना करना ये मूर्खता है। पर फिर भी लोग आधुनिक शिक्षा के पढ़े लिखे लोग हैं, उन्हें बोलने की स्वतंत्रता है, संविधान का सहारा लेकर ये बोलते हैं। पर हमने अयोध्या जाकर पहले भी अयोध्या देखी, अब भी अयोध्या देखी। पहले के अयोध्या में आज की अयोध्या में अंतर क्या है? जब हमने स्वर्ग को शास्त्रों में पढ़ा था, आज हमने स्वर्ग को अयोध्या में उतरते देखा है। और, और इस स्वर्ग को उतरते जब देखा है तो इसके शिल्पकार के रूप में 2014 के पहले का भारत देखा है और 2014 के बाद का भारत देखा है। 1947 में इस देश का बंटवारा हुआ, तो इस देश में हम 590 वर्ष से अधिक हम ram mandir के लिए तो संघर्ष करते रहे। तब इसी देश की सरकारों ने, आपको याद हो गया कि उसी आंदोलन के क्रम में कोठारी बंधुआ दोनों सगे भाई आहूत हो गए। और केवल दो सगे भाइयों का विषय नहीं है, यहाँ लाखों राम भक्त राम के लिए बलिदान हुए हैं। उनकी शहादत, उनका बलिदान, आज उनके बलिदान को समर्पित ये मंदिर और उनके बलिदानों का स्मरण करने वाले यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी। 2014 के बाद तो लगा है कि हम भारत में हैं, नहीं तो हमारी संस्कृति और ये, ये संस्कृति के विरुद्ध जो बोलते हैं, ये तो मैकाले ने पहले ही भारत के भ्रमण में आकर के देखा कि भारत को गुलाम बनाने के लिए पहले उसकी संस्कृति पर चोट करो, संस्कृत विहीन समाज ही उसी पर हम शासन कर सकते हैं। तो ये संस्कृत विहीन समाज पढ़ा लिखा तो है, राजनीतिक पद भी मिल गए हैं प्रारब्ध से, पर उनमें अकल नहीं है। इसलिए सनातन पर कहने का मतलब अपने ही डीएनए पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करना, स्वयं के तुम उन्हीं का डीएनए, जो कि कैसे कह सकते हो आप हिंदू रोग है, हिंदू वायरस है, हिंदू धर्म, कैसे कह सकते हो हिंदू धर्म धोखा है? तुम्हारे ही डीएनए पर कोई फर्क होगा, तुम्हारी ठीक से जांच हो। ये सब साइकिल साइकिक हो गए हैं, इनका साइकोलॉजिकल इलाज होगा तो ये ठीक हो जाएंगे। और, और देखो उत्तर प्रदेश का एक मुख्यमंत्री आप, आप माननीय योगी आदित्यनाथ के बाद भी आपने उत-, पहले भी उत्तर प्रदेश को देखा है ना, आप लोग तो मीडिया जगत के हो, पर जब से योगी जी बैठे हैं तो योगी जी जब उत्तर प्रदेश में बैठे हैं तो आपने जरूर देखा होगा कि आज बड़े-बड़े माफिया जमींदोज हो गए हैं, वो अपनी छुपने की जगह ढूंढते हैं। किसी देश के निर्माण में समय तो लगता है, पर आप धैर्य रखो, धीरे धीरे। अभी तो हमें राम मंदिर, काशी और महाकालेश्वर लोक के भव्य और दिव्य दर्शन कर पा रहा है समाज। धैर्य रखेंगे तो बहुत जल्दी हम इकट्ठे रहे, बस हम बिखरे नहीं। बिखरा हुआ हिंदू कचरा है, इकट्ठा हिंदू समृद्ध राष्ट्र की नींव है। यदि हम सब हिंदू इकट्ठे रहे, हम जागरूक रहे, हम किसी के बहकावे में नहीं आए, हम जाति वर्ग जाति वर्ग से ऊपर उठकर यदि हम विचार करेंगे और हम इकट्ठे रहेंगे, इकट्ठा हिंदू ही है जो राम मंदिर मिल रहा है, और यदि इकट्ठे रहे तो मथुरा भी मिलेगा, और इकट्ठे रहे तो बहुत जल्दी, बहुत जल्दी आगरा का ताजमहल नहीं, ये भगवान शिव का तेजो महल भी हम सबको मिलने वाला है।
बिल्कुल, इन्हीं विषयों पर भी और चर्चा करेंगे और भी महामंडलेश्वर हमारे साथ हैं, क्योंकि ये तमाम सवाल उठ रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आखिर 22 जनवरी को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा क्यों कर रहे हैं। इसे राजनीतिक मंच बना दिया गया है, भगवान राम से जुड़ा हुआ वो कार्य है लेकिन उस पर राजनीति की जा रही है। और जिस तरीके से ये नारा लगातार चलता आया है कि अयोध्या तो सिर्फ एक झांकी है, मथुरा काशी बाकी है, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त महामंडलेश्वर स्वामी शांति स्वरूपानंद उज्जैन जी है। शांति स्वरूपानंद जी, जिस तरीके से ये अब नारा, जैसे उन्होंने कहा कि आगरा भी अपना होगा, वो भी हिंदुओं को मिलेगा और इसके अलावा मथुरा में भी भगवान का भव्य मंदिर बनेगा, तो ये जो नारा लगातार चलता आया है खासतौर पर राम मंदिर के फैसले के बाद कि अयोध्या तो सिर्फ झांकी है, मथुरा काशी बाकी है, आप कितने सहमत हैं इससे, क्या सोचते हैं आप इसके बारे में?
पहले तो हम यह बता दें कि हम अयोध्या में बन रहे भव्य भगवान श्री राम के मंदिर के निर्माण पर बहुत खुश हैं। हम तब भी थे जब बाबरी ढांचा गिरा, हम तब भी थे जब वहां कार सेवा की गई, हम तब भी वहां से जब निकले थे साधु संत, जब पता चला कि मिलिट्री और मिलिट्री हम सबको अरेस्ट करने वाली है, तो हम संघर्ष से जुड़े रहे उन्नीस सौ चौरासी से। और आज यह प्रसन्नता है कि 400-500 वर्ष की संघर्ष की लड़ाई, जो तमाम बलिदान हुए, उनके फलस्वरूप आज भव्य मंदिर बन रहा है। और कल जैसे वहां विमान उतरा है, ऐसा लगा कि भगवान श्री राम का पुष्पक उतरा है। कल तक जो राजनीति में ये कह रहे थे कि राम का अस्तित्व सिद्ध करो, वो आज कह रहे हैं कि हम जाना चाहते हैं, हमें काट दो। जो राम विरोधी थे, ऐसे लोग अब राम को स्वीकार कर रहे हैं। हम सब की तो संकल्प ही रहा है कि मथुरा काशी बाकी है, और बात इसलिए नहीं है, इसलिए है कि किसी अंधे व्यक्ति को भी आप दिखाएं तो उन भवनों के पहचान से, उनके स्वरूप से ऐसा प्रतीत होता है कि ये कोई हिंदू धर्म स्थान ही है। और उनके यहां तो ये कहा गया है कि किसी मंदिर को तोड़कर बनाई गई मस्जिद में की गई इबादत को खुदाबंद स्वीकार नहीं करता है। तो ये तय है कि आज खुदवा के देख लें, मूर्तियां श्री कृष्ण की यहां मिले। अयोध्या में जैसे ram mandir में मिला है वैसे यहां सब जगह मिलने वाला है। तो मैं तो कहता हूं कि राजनेताओं को और इस्लामिक कट्टरपंथियों को भी अब भगवान ये अकल दे कि वो संघर्ष का रास्ता छोड़कर भाईचारे के रास्ते से काशी और मथुरा भी हिंदुओं को सौंप दे।
मैं देख रही थी आप बात करते करते भावुक भी हो गए। उस वक्त से जुड़ा हुआ जब आप लोग वहां पर कार सेवा के लिए गए या जिस जिस वक्त ये पूरा संघर्ष चल रहा था, उस वक्त से जुड़ी हुई कोई याद, कोई ऐसी बात जो आप लोग शेयर कर, करना चाहें? क्योंकि हमने रितंबरा जी से भी बात की तो उन्होंने भी कई बातें बताई, उन्होंने भी कहा कि कई मुकदमे भी उन पर हुए, आप लोग भागते हुए फिर रहे थे कि कहीं से कि अगर पुलिस पकड़ लेगी तो फिर तो शायद बाहर निकलने का रास्ता भी आप लोग सोच रहे थे कि नहीं मिलेगा, कहाँ जाएंगे कुछ पता नहीं होगा। उस वक्त कोई संघर्ष की कहानी आप लोग शेयर करना चाहें?
देखिए, मैं स्वयं भी तीन बार जेल गया हूं और कोई साधु ऐसा नहीं होगा, और खासतौर से मेरे गुरुदेव का परिवार। हम सब अपनी साधुता छोड़कर, लोग हमें गालियां देते थे, कांग्रेस को लोग कहते थे ये भाजपा के बिके हुए साधु हैं।